इस खिलावने को बनाने के लिए आपको दो मुणने वाली स्ट्रॉ दरकार होंगी एक बड़ी मोती और रबरबेंड भी दरकार होगा सबसे पहले एक स्ट्रॉ को थोड़ा सा लंबाई में काटे और इसे दबा कर दूसरी स्ट्रॉ में दाखिल करने इस से दोनों स्ट्रॉ आपस में जुड़ जाएंगे अब एक सिरे को अपने मुँ में रखें और फोकेंगे तो दूसरा सिरा हाती की सूंड की तरह जट से उपर आएगा अब निचले सिरे को 90 दरजे के 90 दरजे पर तै कर दें फिर उपर वाले सिरे को मुँ में रख कर फूंकेगे तो पूरी स्ट्रॉ गोल गोल भूमेगी चकर खाएगी अब दोनों स्ट्रॉ को काट कर आदा कर दें फिर एक स्ट्रॉ को लंबाई में काटें और दोबारा इससे दबा कर दूसरी वाली स्ट्रॉ में दाखिल करें इससे दोनों स्ट्रॉ हापस में दोबारा जुड जाएंगी फिर एक ढीले मोती को इस एक सिरे में दाखिल करें और एक रबरबेंड लगा दें जिससे के ये मोती आपस आपके मुँ में ना चला जाए इसके बाद आप मोती को मुँ में पकड़ कर फुकेंगे तो स्ट्रॉक गोल गोल घूमेगी मोती एक बेरिंग का काम करता है इससे आपको तकलीप नहीं होगी यहां आपको नजर आ रहा है कि पूरी स्ट्रॉक घड़ी की सिम्त में घूम रही है इसे थोड़ा रोकें और निचले सिरे को 180 दरजे पर मोड दे अब आप दुबार पुकेंगे तो सिम्त की रबतार घड़ी की सिम्त में हो जाएगी इसकी सिम्त में तब देली आएगी है ना बड़ा मजीदार खिलो ना